Nilos Unisex Salon and Academy, opposite Badr Vidyalaya, Vaishali Nagar, Ajmer. International Watches Collection by Minutes to Style, Martindale Bridge, Ajmer. Astron Unisex Salon, Kacheri Road, Ajmer. Salon जो आपको देता है स्टाइल।
जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं MTTV INDIA. आज बात फास्टैग के दूसरे वर्जन फास्टैग 2.0 की। 15 दिसंबर से देश भर में फास्टैग आरएफआईडी सिस्टम लागू होने जा रहा है। अब सभी वाहनों पर फास्टैग लगाना जरूरी होगा। वैसे तो सरकार ने इस पहल के पीछे का उद्देश्य टोल प्लाजा पर लगने वाली लंबी लंबी लाइन से आम जनता को छुटकारा दिलवाना बताया है, लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि सरकार की मंशा फास्टैग को लेकर कुछ आगे की है। सूत्रों से मिली प्राप्त जानकारी के अनुसार सरकार पार्किंग के लिए भी अब फास्टैग को जरूरी करने जा रही है और इसके लिए सार्वजनिक परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय ने हैदराबाद एयरपोर्ट पर एक पायलट प्रोजेक्ट भी शुरू किया है, जिसमें एयरपोर्ट पर वाहनों की पार्किंग के लिए फास्टैग का उपयोग किया जाएगा। एनएचएआई के सूत्रों के अनुसार इस प्रोजेक्ट के दो चरण होंगे। पहले चरण में वाहन पार्किंग का भुगतान सिर्फ आईसीआईसीआई बैंक से जुड़े फास्टैग के द्वारा होगा और दूसरे चरण में सभी बैंकों के फास्टैग का उपयोग कर भुगतान किया जा सकेगा। मंत्रालय के अनुसार टोल भुगतान के अलावा इस फास्टैग सुविधा को और अधिक व्यापक बनाने पर भी विचार किया जा रहा है। फास्टैग के इस दूसरे वर्जन को सरकार ने फास्टैग 2.0 नाम दिया है। फास्टैग 2.0 का उपयोग पार्किंग भुगतान के साथ-साथ पेट्रोल, डीजल आदि के भुगतान हेतु भी किया जा सकता है। इसके साथ ही सरकार ट्रैफिक नियमों का उल्लंघन करने पर कटने वाले ई चालान के भुगतान के लिए भी अब फास्टैग का उपयोग करने की सोच रही है। यानी इधर आपने कोई ट्रैफिक नियम तोड़ा और उधर आपके खाते से चालान की राशि काट ली जाएगी। इसके अलावा फास्टैग 2.0 से मोटर इंश्योरेंस, पार्किंग, मल्टीप्लेक्स, सिनेमाघरों में मूवी टिकट की बुकिंग की सुविधा देने पर भी सरकार विचार कर रही है। ऐसा माना जा रहा है कि ये फास्टैग ही अब किसी भी वाहन के आधार कार्ड के रूप में उपयोग होंगे। सरकार के अनुसार वन नेशन वन फास्टैग इस तरह की सेवा होगी जिसके जरिए देश के सभी तरह के मार्गों पर भुगतान के लिए फास्टैग का इस्तेमाल किया जाएगा। आरबीआई के फास्टैग के द्वारा पेट्रोल डीजल की खरीद और पार्किंग में इसके उपयोग की भी इजाज़त दे दी है। इसके लिए एक नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक credit card, debit card, UPI, non banking prepaid payment instrument को नेशनल इलेक्ट्रॉनिक टोल कलेक्शन से जोड़ा जाएगा, जिसके तहत आईडीएफसी देश का पहला बैंक है जिसे आरबीआई से फास्टैग के जरिए तेल भरवाने की सर्वप्रथम अनुमति दी गई है।